नमस्ते, आप सभी का स्वागत है padho gk and current affairs में। मैं इस video में आपको Asia Cup 2023 के बारे में बताने वाला हूं। चूंकि Asia Cup 2023 का शुभारंभ हो चुका है तो इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। इसका आयोजन कहां हो रहा है, इस वर्ष कितनी टीमें भाग ले रही है, साथ ही साथ Asia Cup की शुरुआत कब हुई थी, इसकी हिस्ट्री क्या है, इन सभी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो video को बिना स्किप किए हुए अंत तक अवश्य देखना। तो चलिए इस video को आरंभ करते हैं। Asia Cup 2023 का आयोजन 30 अगस्त से 17 सितंबर तक होगा। इसे पाकिस्तान और श्रीलंका द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। यह Asia Cup का सोलहवां संस्करण है, जिसमें कुल छह टीमें भाग ले रही हैं। Asia Cup 2023 में भाग लेने वाली छह टीमें भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और नेपाल है। नेपाल इस वर्ष Asia Cup में अपना डेब्यू कर रही है, अर्थात नेपाल Asia Cup में पहली बार खेल रहा है। तथा इन छह टीमों को दो ग्रुप में बांटा गया है। ग्रुप ए में भारत, पाकिस्तान और नेपाल है। वहीं पर ग्रुप बी की बात करें तो श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश है। तो Asia Cup 2023 का आयोजन 30 अगस्त से 17 सितंबर तक होगा तथा पहला मैच पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जा रहा है और यह Asia Cup का सोलहवां संस्करण है। यह एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट प्रारूप है जिसमें कुल तेरह मैच खेले जाएंगे। मित्रों, Asia Cup 2023 ओडीआई अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट फॉर्मेट में खेला जा रहा है, जिसमें कुल छह टीमों के बीच तेरह मैच खेले जाएंगे और यह Asia Cup का सोलहवां संस्करण है। Asia Cup 2022 जो था वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट का था और Asia Cup 2023 जो है यह ओडीआई फॉर्मेट का है, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। तथा Asia Cup का आयोजन एसीसी अर्थात एशियन क्रिकेट काउंसिल द्वारा कराया जाता है। तो चलिए अब हम लोग एशियन क्रिकेट काउंसिल के बारे में जानते हैं। मित्रों, एशियन क्रिकेट काउंसिल को हिंदी में एशियाई क्रिकेट परिषद कहा जाता है। इसकी स्थापना 19 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में एशिया में क्रिकेट के खेल को बढ़ावा देने और विकसित करने के लिए की गई थी। एशियाई क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कोलंबो, श्रीलंका में स्थित है। वर्तमान में एसीसी के 25 सदस्य संघ है। जय शाह एशियाई क्रिकेट परिषद के वर्तमान में अध्यक्ष है। एशियाई क्रिकेट परिषद के केवल पांच सदस्य हैं जो आईसीसी की पूर्ण सदस्यता वाले टीम में है। मित्रों, एसीसी के वर्तमान में कुल 25 सदस्य संघ हैं, किंतु इन 25 सदस्य संघ में से केवल पांच ही ऐसे सदस्य हैं जिन्हें आईसीसी की पूर्ण सदस्यता मिली हुई है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि वो कौन सी टीम है।
तो पहला भारत है, दूसरा पाकिस्तान, तीसरा श्रीलंका, चौथा बांग्लादेश एसीसी के इन पांच सदस्यों को आईसीसी की पूर्ण सदस्यता मिली हुई है, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है।
तथा अफगानिस्तान है।
तो एसीसी को एशिया में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए स्थापित की गई थी और इसका मुख्यालय कोलंबो में है। वर्तमान में इसके 25 सदस्य संघ हैं, किंतु केवल पांच ही ऐसे सदस्य जिसे आईसीसी की पूर्ण सदस्यता मिली हुई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए अब हम लोग Asia Cup से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं। पहला Asia Cup वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में यूएई में खेला गया था, जिसमें श्रीलंका को हराकर भारत विजेता बना था। अर्थात Asia Cup के पहले संस्करण की विजेता टीम भारत है। Asia Cup की सबसे सफल टीम भारत है, जिन्होंने सात बार Asia Cup जीता है। उसके बाद श्रीलंका ने छह बार और पाकिस्तान ने दो बार Asia Cup जीता है। Asia Cup 2022 के विजेता टीम श्रीलंका है तथा उप विजेता टीम पाकिस्तान है। मित्रों, Asia cup 2022 T twenty format का था और Asia cup 2023 जो है ओडीआई फॉर्मेट का है तथा Asia Cup प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर होता है। यानी Asia cup 2023 में जो ओडीआई फॉर्मेट का आयोजन हो रहा है तो इसका अगला ओडीआई फॉर्मेट 2025 में होगा। वहीं 2024 में Asia Cup का टी ट्वेंटी फॉर्मेट होगा, तो यह आपको ध्यान में रखना है। तो आज की इस video में हम लोगों ने Asia Cup 2023 के बारे में जाना है और साथ ही साथ Asia Cup की हिस्ट्री के बारे में भी जाना है। यदि इस video से आपने कुछ सीखा है तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है तथा इस video को अन्य लोगों के साथ शेयर करना है। इस video को बस यहीं पर समाप्त करते हैं। video देखने के लिए आपका धन्यवाद।